अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन ने ASI assistant sub inspector PPS nine का एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में पेपर लिया है, उसको हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है आज के पेपर का वो है correct form plural form of analysis. Analysis का प्लूरल फॉर्म कौन सा है? जैसे हम क्राइसिस पढ़ते हैं तो उसमें भी हम कैसे बनाते हैं, ई एस आई एस के जगह पे ई लगाते हैं, तो क्राइसिस में भी C R I S E S होता है, ठीक है, क्राइसिस। और इसी तरह से एनालिसिस में भी जो प्लूरल बनेगा वो A N A L Y S E S होगा। जैस जो भी ऐसे टाइप के होते हैं उसमें ई लगती है, आई के बजाय वो प्लूरल बन जाते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू जनरल का क्वेश्चन है कि कौन सी लाइन है, बाउंड्री लाइन है जो पाकिस्तान और इंडिया को जो है वो डिवाइड करने के लिए ड्रा की गई थी। तो ड्रा डिवाइड कौन सी लाइन करती है, तो ये जो है वो सर रेड क्लिफ लाइन जो है, ठीक है, sir Radcliffe line, Radcliffe जो है वो उसने लाइन डिवाइडिंग जो है वो ड्रान की थी, इसके लिए रेड क्लिफ लाइन भी हम उसको बोलते हैं। ऑटोबायोग्राफी लिखी गई है डॉटर ऑफ ईस्ट, किसने लिखी है? बेनज़ीर भुट्टो ने। उसके बाद है smog is a case of, smog air pollution है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है what is the correct plural form of child. Child का चाइल्ड्स या चाइल्ड्स या चाइल्ड नहीं होता है, लेकिन चिल्ड्रेन होता है, ये एक यूनिक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है Angel Falls is the world's tallest waterfalls. Waterfalls जो दुनिया की सबसे टॉलेस्ट है वो एंजल फॉल्स है, और ये कहाँ पे है? वेनेजुएला में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि लार्जेस्ट आइलैंड दुनिया की कौन सी है? तो जो दुनिया की सबसे लार्जेस्ट आइलैंड है वो ग्रीनलैंड, ऑप्शन नंबर बी दुरुस्त है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, इडियम है टू कीप वंस टेम्पर, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है to be in good mood. Question number nine है हर्ड ऑफ शीप के हवाले से कि हर्ड ऑफ शीप, जब भी हर्ड हम बोलते हैं मतलब उनका जो कलेक्शन होती है शीप्स की, जिसमें एक शीप नहीं आती है बहुत सारी शीप्स आ जाती हैं, तो herd of sheep is grazing होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर टेन में है choose the correct sentence with correct subject agreement, verb agreement. तो एवरी जब आता है, every of students, every of my books, ठीक, एवरी जब भी आएगा, एवरी ऑफ आएगा, तो उसके बाद जो हम यूज करेंगे, एक तो एवरी ऑफ के बाद हम यूज करेंगे प्लूरल सब्जेक्ट, तो एवरी ऑफ स्टूडेंट्स होगा, स्टूडेंट नहीं होगा, एक बात ये हो गई। दूसरी क्या होगी, उसके बाद जो सब्जेक्ट आएगा वो सिंगुलर आएगा। Every of the students in the class has completed assignment, तो एवरी ऑफ स्टूडेंट्स प्लूरल हो गया और जो वर्ब आएगा वो सिंगुलर आएगा, तो ए ऑप्शन दुरुस्त होगा। ये दस क्वेश्चंस हो गए आज के वीडियो में ASI के जो मैंने सॉल्व करवाए हैं। बाकी क्वेश्चंस के लिए आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का वेट करें, इंशाल्लाह वो भी दस पंद्रह मिनट से लेकर एक घंटे तक इंशाल्लाह वे अपलोड हो जाएगा। वो भी आप सॉल्व करें और अपना स्कोर भी शेयर करेंगे कितने कितने क्वेश्चन इसमें सही हुए हैं, या कोई अगर आप समझते हैं कि यहाँ से गलती है तो वो भी आप मेंशन करवा सकते हैं। एंड इंशाल्लाह मैं कुछ टाइम बहुत बिजी था तो कोई वीडियो मैंने यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर सका। तकरीबन कोई तीन, दो तीन महीने मैंने कोई इतना काम नहीं किया यूट्यूब पे। इंशाल्लाह अभी डेली बेसिस पे वीडियोस अपलोड होते रहेंगे, तो उम्मीद है कि आपको ये फ़ायदा देंगे। तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें। Thank.